नमस्कार। क्या किसी भी फील्ड में सक्सेस होने के लिए जीनियस होना जरूरी है? क्या जितने भी सफल लोग हुए हैं वो जीनियस लोग ही सफल हुए हैं? जो लोग एवरेज माइंड वाले हैं, जो लोग क्लास में पीछे बैठते थे, क्या वो अपनी लाइफ में सफल नहीं हुए? क्या वो अपने लाइफ में आगे नहीं बढ़े? तो क्या यह एक बेंचमार्क है कि अगर आप जीनियस हो गए तभी आप सफल हो गए? लाइफ में आगे बढ़ना है, लाइफ में कुछ करना है, तो क्या जीनियस होना जरूरी है? स्मार्ट, वेरी स्मार्ट होना जरूरी है। ध्यान रखना, सफलता, सक्सेस, जीनियस होना जरूरी नहीं है। ये तीन वर्क जो करता है ना, वो भी सफलता पा लेता है। ध्यान रखना। और वो तीन वर्क क्या है ये देखिए आप। ईमानदारी से अपना लक्ष्य तय करना और लगातार कंसिस्टेंसी से उस लक्ष्य का पीछा करना। ईमानदारी से अपने काम को पूरा करना जरूरी नहीं। ध्यान रखना, आप जीनियस नहीं हो कोई बात नहीं, आप अपने काम के प्रति ऑनेस्ट रहें। कुछ भी काम करें तो अपने दिल से, अपनी आत्मा से पूछे कि क्या मैंने इस कार्य में 100% दिया, 100% दिया। आपका दिल गवाह दे देगा, आपकी आत्मा गवाह दे देगी। अगर आपका दिल सेटिस्फाई होगा कि नहीं यार, इस कार्य मैंने 100% दिया है, तो आपका कार्य आज नहीं तो कल, अगर आप कार्य में कंसिस्टेंसी है, निरंतरता है, तो आप सक्सेस अवश्य होंगे। बस इसके लिए कोई अच्छी योग्यता या जीनियस होना जरूरी नहीं है। काम के प्रति समर्पण, ईमानदारी, निरंतरता और सीखते रहना। धीरूभाई अंबानी कितनी तक पढ़े थे? 8 तक पढ़े थे। तो क्या हुआ, वो सक्सेस नहीं हुए? उनके काम में तीन चीजें थी, काम के प्रति ईमानदारी और सीखते रहना और निरंतरता। गौतम अडानी क्या थे? वो भी बहुत कम पढ़े थे, लेकिन काम में क्या था? निरंतरता, ईमानदारी और सीखते रहे। एकलव्य, एकलव्य के पास तो न तो गुरु था न कुछ था। एकलव्य कैसे विश्व का सबसे बड़ा धनुर्धर बना? कैसे? सिर्फ तीन चीजों की वजह से, निरंतरता, काम के प्रति ईमानदारी और सीखते रहना। इसलिए जरूरी नहीं कि आप जीनियस नहीं हो तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। बिना जीनियस वाले लोग भी इस दुनिया में बहुत कुछ कर चुके हैं। आपको कुछ नहीं करना है, बस ये तीन कार्य करते रहें। आप किसी भी कार्य को पकड़े, एक लक्ष्य तय करें, और कुछ मत करिए, उस काम में निरंतरता रखिए, कंसिस्टेंसी रखिए और अपने काम के प्रति ईमानदारी रखिए, ऑनेस्ट रखिए। रात दिन एक करिए, मैं कह रहा हूं वापस, रात दिन एक करिए अपने काम के प्रति और ऑनेस्ट रह के काम करें। यूं नहीं कि आप 10 घंटे काम कर रहे हो और 10 घंटे में आप काम कर रहे हो तो आप काम कैसे कर रहे हो कि आप बस टाइम वेस्ट कर रहे हो, काम हो रहा नहीं हो रहा है, बस ऐसे चल रहा है, ऐसे नहीं। आप 5 घंटे काम करें तो 5 घंटे ही ईमानदारी, ऑनेस्टली वर्क करें। आपकी आत्मा, आपका दिल कह देगा नहीं यार आज मैंने 5 घंटे वर्क किया अपने लक्ष्य के लिए, लेकिन मैंने दिल से किया। और निरंतरता ध्यान रखना कि जो लोग निरंतर चलते हैं ना, धीरे चलते हैं पर निरंतर चलते हैं, वो कहीं रुकते नहीं। काम में निरंतरता रखना और हां सीखते रहना, हर छोटी छोटी चीज से सीखते रहना। आप जब आगे बढ़ोगे ना, हजार तरह की असफलता मिलेगी, उन असफलताओं को सीखते रहे और आगे बढ़ते, रुके नहीं। ध्यान रखना, सक्सेस होने के लिए सबसे बड़ा रूल्स बता रहा हूं मैं आपको, निरंतरता, कंसिस्टेंसी। किसी भी हालत में, किसी भी कंडीशन में, कितनी ही बाधाएं आए लेकिन रुके नहीं, सीखते रहे, बढ़ते रहे और अपने काम के प्रति ईमानदारी रखें। आप कहीं रुकोगे नहीं, आप टॉप पर पहुंचोगे। तो ध्यान रखना, सफलता के लिए सबसे बड़ी बात यह कि जीनियस होना जरूरी नहीं है। अगर आपने उसके लिए 3 कार्य कर लिए, ये निरंतरता, काम के प्रति ईमानदारी और सीखते रहना, तो आप कहीं नहीं रुकोगे, आप हमेशा आगे बढ़ते रहोगे।